तो क्या चल सत श्री अकाल, मैं हूं neon man और भाई आज भी मेरे पास काफी सारे स्टोरीज है पूरे यूट्यूब कम्युनिटी से, तो भाई वीडियो को एंड तक जरूर देखना और आप फ्यूचर में भी ऐसे ही अपडेटेड रहना चाहते हो तो भाई मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। एनीवेज, तो चलिए आज के फर्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले CarryMinati के बारे में। सो CarryMinati से रिलेटेड कुछ स्टोरीज है। फर्स्ट ऑफ ऑल एक BAD NEWS, उनका वीडियो थोड़ा और डिले हो सकता है। क्यों, उन्होंने पोस्ट करके बताया। वीडियो अपडेट, आज थोड़ा खेल हो गया, जिसपे वीडियो बन रही थी उससे परमिशन नहीं मिली, अब थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा और नया टॉपिक ढूंढना पड़ेगा। टेंशन मत लो, मजदूरी चालू है। तो भाई I hope उनका नया वीडियो कुछ ज्यादा ही डिले ना हो जाए एंड उनके पास कुछ और भी टॉपिक्स होंगे जिसपे अब वो काम चालू कर दिए। ऑल्सो आपको पता होगा CarryMinati के Bigg Boss roast are very popular, but इस बार उन्होंने एक Bigg Boss roast नहीं निकाला, तो इसके ऊपर बात करते हुए उन्होंने अपने लेटेस्ट स्ट्रीम में ये कहा।
पर carry भाई इस बार Bigg Boss पर वीडियो नहीं आई। अरे भाई तरुण, मतलब अभी इतना टाइम नहीं हुआ था ना। अपनी अगर हम वीडियो लाइब्रेरी को देखें तो उसमें इतना टाइम नहीं हुआ था।
CarryMinati से रिलेटेड एक और स्टोरी है, बट उससे पहले I am sure आप शॉपिंग करते वक्त एक प्रॉब्लम से जरूर गुजरते होंगे, which is जब भी हम टॉप quality प्रोडक्ट खरीदने का प्लान करते हैं तो प्राइस हमारे बजट से बाहर होता है, पर जब हम कम प्राइस वाला प्रोडक्ट खरीदते हैं तो क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं होती है। पर दोस्तों अगर मैं कहूं कि इन दोनों प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन मेरे पास है तो जी हाँ, ना ही हमें क्वालिटी से कॉम्प्रोमाइज करना होगा और ना ही बजट से, मतलब कि best products at the best price, and ये ओनली पॉसिबल है through the Meesho app. So दोस्तों आप meesho app पे टॉप quality products खरीद सकते हो एट द बेस्ट प्राइस, और यहाँ पे मेंस टी शर्ट स्टार्ट होती है एट जस्ट वन नाइनटी नाइन रुपीज से। meesho पे आपको मिलेंगी बहुत सारे वैरायटीज, क्योंकि यहाँ पे साठ लाख से भी ज्यादा प्रोडक्ट्स हैं, specially in men's fashion like belts, sunglasses, wallets and even shoes at under four ninety nine rupees. और दोस्तों अगर आपके लिए इतना काफी नहीं था तो meesho पे स्टार्ट होने वाला है महा इंडियन सेविंग सेल, जो कि चलेगा from fourth to sixth March. जहां पे आपको मिलेंगे up to eighty percent off on one crore plus products and extra thirty percent off on your first order. मैं पहले ही बता दे रहा हूं, खाली सेवेंटी टू आवर्स तक ये महा सेविंग डील्स आपको मिलेंगी, तो मिस मत करना। Not only that, you get free delivery, cash on delivery and easy returns. So अगर आप प्लान कर रहे हो एक T shirt, trouser and shoes खरीदने का, तो meesho पे आपको ये सारे चीजें वन थाउजेंड रुपीज के अंडर में मिल जाएंगे। तो गाइज आप इंतजार किसका कर रहे हो यार, अभी जाओ महा शॉपिंग पे और महा सेविंग्स करो। Download the Meesho app now, link मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। Anyways, as I was saying कि CarryMinati से रिलेटेड एक और स्टोरी है। बेसिकली उन्होंने प्रॉमिस किया कि वो एक चीज करेंगे, वो क्या है आप खुद उनसे ही सुन लीजिए।
In two years what has changed while making videos? वैसे बदल गया समाज, थोड़ा बदल गया, हम तो वैसे ही हैं भाई।
अब हमें वीडियो बनाने के बाद दस बार चेक करना पड़ता।
दस बार
कम बोल दिया।
दिल कटता है बेटे, दिल कटता है, दिल रोता है जब काटना पड़ता है ना। हम तुम्हें बता भी नहीं सकते हैं कैसे कैसे शब्द हमने सेंसर मारे। दो हज़ार पचास में इतना वीडियो काटना होगा कि यूट्यूब शॉर्ट्स बन जाएगा। देखो गाइज, मैं तुम्हें एक आज एक चीज़ बोल देता हूँ, ये लेके सो जाना और याद रखना ये चीज़, ये मेरा बिल्कुल इंटेंशन है मेरी ये। जब हम इन गलियों से थोड़ा आगे बढ़ जाएंगे, समझ रहे हो, तब एक एक स्पेशल करूंगा मैं, एक stand up स्पेशल करूंगा मैं डेडिकेटेड टू यूट्यूब।
वाह वाह।
अभी नहीं,
अभी तो धंधा चलता है। चलो आगे।
अभी नहीं भाई, पर लिख लो।
तो चलिए अब नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले manoj dey के बारे में। तो आपको याद होगा कुछ टाइम पहले manoj dey और sourav joshi जब कोलैब किए थे, उसके बाद manoj dey अपने व्लॉगिंग चैनल में एक क्लिकबेट टाइटल डाल दिए थे विद क्वेश्चन मार्क, जिसमें वो लिखे थे पीयूष एटीट्यूड किंग, जिसको लेके sourav joshi खाली टाइटल देख के शायद उनको ब्लॉक कर दिए। तो अभी आपको पता होगा mr indian hacker जब sourav joshi से मिले थे तो वो एक कोलैब वीडियो पोस्ट किए थे जिसमें उन्होंने लिखा था sourav joshi exposed question mark. तो इसके ऊपर manoj dey रिएक्ट करते हुए ये कहे, भाई इसे भी ब्लॉक कर देना, इसने भी एक्सपोज लिखा है टाइटल में, जैसे मैंने Piyush attitude king question mark के साथ लिखा था। And also talking about manoj dey, तो रिसेंटली मैंने एक स्टोरी कवर किया था जहां पे एक यूट्यूबर एलिगेशंस लगा रहे थे कि manoj dey स्कैम किए कच्चा बादाम वायरल पर्सन के साथ। अगर आपको पूरा स्टोरी जानना है तो मेरा ये वाला वीडियो जाके देख लेना, आप लोग को समझ आ जाएगा। तो ऐसे वीडियोस को इनडायरेक्टली रिप्लाई करते हुए उन्होंने ये कहा, कुछ मंद बुद्धि लोगों को मैं बताना चाहूंगा, अगर मैं प्रॉपर व्लॉग बनाकर चाचा से नहीं मिलता तो उनका चैनल को कहां पर शेयर करता, हैशटैग वाह क्या एक्सपोज किया। सो बेसिकली जब वो भुवन अंकल से मिले थे एंड व्लॉग पोस्ट किए थे, उसके नीचे उन्होंने उनका चैनल लिंक दे दिया था। तो उनका पॉइंट ये है कि अगर उनके साथ वो व्लॉग अपलोड नहीं करते तो कैसे उनका चैनल के बारे में बताते लोग को। तो चलिए अब नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले amit bhadana के बारे में। तो amit bhadana अपने एलएलबी सीरीज के सक्सेस के बारे में बात करते हुए कुछ स्टोरीज पोस्ट की है। No ads, no promotion, 25 million views, 2.4 million likes and 260 K comments, all organic. For the first time in the history of YouTube an individual content creator made his own 2 hours film. फिर उन्होंने बताया कि जब वो अपने टीम के पास गए थे ये आइडिया को लेके, तो उनको कहा गया था कि 2 घंटे की फिल्म में 5 मिलियन व्यूज से ज्यादा नहीं आएगा and of course it will be a very expensive project, crore तक भी जा सकता है। बट स्टिल amit bhadana अपने गट फीलिंग के साथ गए एंड उन्होंने ये प्रोजेक्ट में काम किया एंड इट वाज सक्सेसफुल, जिसके लिए वो थैंक यू बोले अपने ऑडियंस को। तो चलिए अब नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले flying beast के बारे में। तो flying beast पोस्ट करके बताया कि वो कॉलेज में गए आफ्टर 14 इयर्स। जी आपको पता ही होगा अभी वो लॉ परस्यू कर रहे हैं, तो इसीलिए वो कॉलेज गए थे एंड फर्स्ट डे में भीड़ इतना था उनसे मिलने के लिए कि भाई क्या ही बोलूं। मतलब आप लोग सुनते होंगे ना कि कॉलेज में कॉन्फ्रेंस के लिए एक्टर्स आए हैं, सिंगर्स आए हैं, सेलिब्रिटीज आए हैं, बट यहाँ पे तो एक सेलिब्रिटी ही स्टूडेंट है। तो आप लोग समझो जो लोग उनके साथ पढ़ रहे हैं कितना एक्साइटेड होंगे वो। एनीवेज, तो चलिए अब नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं tanmay bhat के बारे में। तो लास्ट वीडियो में मैंने आप लोग को एक रिपोर्ट के बारे में बताया था जो यूट्यूब इंडिया ने रिलीज किया था कि वो कितना पैसा कंट्रीब्यूट किया towards the GDP of India. उन्होंने बताया था कि यूट्यूब के थ्रू कंट्रीब्यूशन हुआ अराउंड 6008 करोड़ रुपीस का, which equals to around 1 billion dollar. अब आप लोग को पता ही होगा इंडियन यूट्यूबर्स का सीपीएम दैट इज अर्निंग काफी ज्यादा कम होता है देन फॉरेन यूट्यूबर। तो इसके ऊपर जोक मारते हुए tanmay bhat ये कहे, all Indian YouTubers combined earned about a billion dollars of revenue last year. A couple of million more and all of us combined would finally make as much as MrBeast does in a year. If you think a billion dollar is a lot. Imagine what we could earn if we didn't operate at 0.00007 dollar CPM. And low ad revenue के बारे में डिबेट तो हुआ ही था रिसेंटली कुछ यूट्यूबर्स के बीच में, मैंने इस वीडियो में आप लोग को कवर करके बताया था। एनीवेज, तो चलिए अब कुछ अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पाहुल वालिया ने कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, देन पीडब्ल्यू नॉलेज ने भी कंप्लीट कर चुके हैं हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स, देन ब्लॉकबस्टर बैटल्स ने कंप्लीट कर चुके हैं one million subscribers, then Sourav Joshi arts ने कंप्लीट कर चुके हैं three million subscribers, and finally Sardar stake को मिल चुका उनका silver play button. So many many congratulations to all of them. तो चलिए अब कुछ इंटरनेशनल स्टोरीज के बारे में बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बात करने वाले हैं pewdiepie के बारे में। तो pewdiepie कुछ दिनों पहले विश से एक प्रोडक्ट खरीदे थे जिसके वजह से ही got into some trouble and police का भी इंटरफेरेंस हुआ इसमें। तो ये एग्जैक्टली क्या हुआ था आप खुद उनसे ही सुन लीजिए।
I had the great idea trying to buy a balisong because I like them. They're fun to play with. It's awesome. Well, don't do that. Do not buy a balisong. The cops came to my house and they told me I was bad and I shouldn't have done that. So I'm sorry. <laughs> Your boy's got a criminal record. Let's go. <laughs> God damn it. I feel like this is a culture thing. Like Sweden is a tool, not a weapon.
चलिए अब नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं Nasdaily के बारे में। तो Nasdaily एक कॉन्फ्रेंस रखने वाले हैं दुबई में। ये तीन दिन का कॉन्फ्रेंस होगा एंड यहाँ पे बहुत बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर्स आने वाले हैं, लाइक अलग अलग देश से बिगेस्ट यूट्यूबर्स, बिगेस्ट टिकटॉकर्स आने वाले हैं एंड क्रिएटर्स इस कॉन्फ्रेंस में आ सकते हैं एंड उनके बातें सुन सकते हैं। अब इसमें कुछ इंडियन यूट्यूबर्स भी इन्वाइटेड है जैसे कि CarryMinati, beer biceps and mostly sane. तो या कोई दुबई में रहता है तो आप जा सकते हो। तो चलिए अब नेक्स्ट स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले MrBeast के बारे में। तो MrBeast के साथ एक बहुत ही फनी फैन मोमेंट हुआ, उन्होंने अपने स्टोरी में ये शेयर किया।
What were you saying?
You look like MrBeast.
I, I look like MrBeast? Interesting.
It is you. It, I saw you walking.
<laughs>
I was like, is that him? My heart started pounding.
No, no, I just look like him. I'm not actually him. <laughs> I'm joking.
चलिए फाइनल स्टोरी के बारे में बात करते हैं। हम लोग बात करने वाले हैं इजाया फोटो के बारे में। Now he is a very popular shorts creator and इनको crore and crore of views आते हैं शॉर्ट्स में एंड इसीलिए कुछ यूट्यूबर्स उनको बोले थे कि भाई आपका लॉन्ग फॉर्म कंटेंट नहीं चलेगा क्योंकि शॉर्ट्स का व्यूज लॉन्ग फॉर्म वीडियोस में कन्वर्ट नहीं होता है, बहुत ही मुश्किल होता है उसको करना। बट टर्न्स आउट कि उनका long form videos are also doing pretty good. इसके ऊपर रिएक्ट करते हुए उन्होंने ये कहा, large YouTube creators told me your short form viewers won't convert into long form viewers, essentially telling me that my growth is useless because my long forms won't get any views. I've spent the last year betting on the opposite. And yeah, as you can see, उनका long videos are doing pretty good. Not as good as shorts, उसमें crores of views आते हैं, but yeah, it's pretty good. Anyways, तो चल दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतने। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना। न्यूज सबमिशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां से जाके आप कुछ न्यूज भेजोगे तो आपको क्रेडिट्स भी मिल सकता है मेरे डिस्क्रिप्शन में। सो ऐसे सपोर्ट करते रहना, मिलते नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय।